अजय को राम राम सभी कुरा दे रादे कैसे हैं आप सब लोग उमेद करते हैं अच्छे ही होंगे सब लोग अच्छे ही रहना चाहिए और बताइए सब कैसे हैं और आज मैं कहां आई हूँ छत्पे काफे दिन बाद कम से कम हो गए तीन महिने बाद मैं आई हूँ छत्पे और सामके बज रहे हैं साड़े चार बज रहे हैं तो आज थोड़ा टाइम था तो मैंने चलो छत्पे घूम लेते हैं दिखाते हैं कैसे हैं यहां का एरिया और यह मेरे छत्पे और बाबर दिखा रहे हैं आप लोग को कैसे हैं पाहर कैसे सुलेटे हुए यह आते हैं तो कुछ खेलने वाला च्छ पर नहीं मिलता है तो यहीं पे खेलते हैं और मेरे बाहर का एरिया देखो कैसे कितना अच्छा मौसम है, कितना अच्छा दिख रहा है बाहर से, बील्डिंग, बील्डिंग, चारो तरफ बील्डिंग, यह मेरे जेस्ट बगल, पीजी है, यह देखें, पीजी का पूर्ड लगा हुआ है, यह ज ज्यादा यह देखो कैसे लग रहा है यह इधर को सामने का है कर यह मेरे धरर के ग dopoर में से रोड गई है यह देखो कितना सुन्दर लग रहा है देखने में हिल साइड है ना तो नीचे से उपर जाना पड़ता है तैदल अगर चड़ना पड़ता है तो हालत खराब हो जाती है अगर साथ में कुछ बैग वगर लेके जाओ नहीं उपर मत जाना यह देखो चारू तरफ बिल्डिंग ही बिल्डिंग है और आप लोगों को दिख रहा होगा कितना पेड़ वो जो उदर पेड़ दिख रहे हैं जो करके लिखाती हूं ओ देखो ग काड़ते नहीं है उसी के बीच से घर बना लोत तभी यहां पे भूब भी रहती है तेस मिटेस दूप ही देख सकते वाम लोगों कितनी है लेकिन थंडी हावा चलती है बहुत थंडी हावा यह सारे होटल है सामने और वो सामने वाला होटल है мосायप्स ही कि अधर जादा मतलब हम लोग रहते हैं और होटल है अंदर है कि हम लोग देखे रोड गई है यह सामने बेकरी है धोग तेज की वजय से उसनों ने परदा लगा रखा यह देखो यह सामने से रोड गई हुई है जेस्ट बगल से मेन रोड की तरफ देखिए यहां का कितना अच्छा मौसम है और मैं दूसरे साइड का दिखाती हूं बैक साइड में नीचे उतर जाओ गिर जाओगे चोट लग जाएगी यह देखो कितना अच्छा मौसम है और यहां पर टंकी देखो दूख की वज़ा से इसमें ना दिख ना दिख नहीं दे रहा है यह दिखो ऐपायक साइड का एरिया है इसले मेरी छत पाहां देखो कितने बड़े-बड़े टंकी रफ कि है क्योंकि इस जिसमें हम्रहते है न इसमें यह दिखाता है इसमें पानी का सोलर पैनल है कैसे है लगता है अगर च्छत पे आओ ना तो और भी बहुत सुन्दर लगता है बादल घर यह देखो कितना सुन्दर यह आप यह देख सकते हो यह हास्टल अभी में साइड में जाके दिखा रही हुँ यह होस्टल है जिसमें नारियल का पेड़ लगा हुआ है ना वह है होस्टल यह होस्टल है तो होस्टल के ανदर देखओ उसका नारियल का पेड़ लगा हुआ है 5-6 लगे हैं लेकिन उनने काटा नहीं है उसी के अंदर साइड से कम्रे बना लिए हैं औरा साइडमें घर बना दिया है सबके यहां छट्पे वो आपको दिख रहा होगा यहां पे सोलर पैनल यह पानी गर्म करने आला ना हर जगह लगा रहा था वो देखो सामने आली छट्पे लगा हुआ है वो देखे और यह हमारी एरिया है हेल साइड तो उपर चड़के जाना पड़ता है पैजल चलने में हारत खराब गए है हमारे बिल्डिंग के सामने का एरिया यह भी रोड़ी है सामने से भी रोड़ गई है और साइड से यह रोड़ जाके उधर मुड़ गई है वो दिखो अप लोग देखना यहां का एरिया कैसे है अच्छा लग रहा है कितना अच्छा क्वार यहां कितना यह कितना यहां कितना अच्छा एक्छा जाए जाववाया कितना बेंगाट।